वाराणसी में एक वेदशास्त्र में पारंगत ब्राह्मण रहा करता था। उसके यहाँ वेद पाठ पढ़ने के लिए बहुत से शिष्य आया करते थे। अपने पिता के श्राद्ध के दिन उसके घर में रहने वाले बकरे को अपने शिष्यों को स्वाधीन करते हुए कहा, शिष्यों, इस बकरे को नदी पर स्नान करा के रक्त चंदन के पांच उंगलियों के निशान इसके पीठ पर लगाकर और पुष्पों की माला उसके गले में डालकर ले आओ। आज उसकी बलि देकर मैं अपने पिता का श्राद्ध करने वाला हूँ। उस ब्राह्मण के शिष्यों ने बकरे को नदी पर स्नान कराकर उसके गले में पुष्पों की माला के साथ साथ उसके पीठ पर रक्त चंदन से पांच उंगलियों के निशान लगाकर नदी के किनारे खड़ा किया। तब वो अचानक से ही जोर से हंसने लगा और थोड़ी देर पश्चात जोर से रोने लगा। उसका ऐसा विचित्र व्यवहार देखकर उन युवाओं को आश्चर्य होने लगा। तब उन्होंने बकरे से पूछा, तुम पहले हंसे और बाद में रोए, इसका कारण क्या? बकरे ने कहा, यह प्रश्न आप अपने आचार्य के सामने पूछे तभी मैं आपको इस प्रश्न का उत्तर दूंगा। सारे शिष्य उस बकरे को अपने आचार्य के समीप ला खड़ा करते हैं और अपने आचार्य को नदी के किनारे बीती हुई घटना के बारे में बताते हैं। तब वो ब्राह्मण उस बकरे से पूछता है, तुम पहले हंसे और बाद में रोए, इसका कारण क्या? बकरे ने उत्तर दिया, भाई ब्राह्मण, मैं चार सौ निन्यानवे जन्म पूर्व आपके ही जैसा एक वेदशास्त्र में निपुण ब्राह्मण पुरोहित था। उस जन्म में पिता के श्राद्ध के लिए केवल एक ही बार बकरे की बलि चढ़ाई। उस दुष्कर्म के कारण मुझे चार सौ निन्यानवे बार बकरे का जन्म लेकर स्वयं की बलि देनी पड़ती थी, परंतु पशु योनि में मेरा यह अंतिम जन्म है, इसलिए हर्ष के मारे में हंस रहा था। और जब मुझे आपका स्मरण हुआ तब मुझे अत्यंत खेद हुआ। आप मेरे इस जन्म के पालन करता है, परंतु इस दुष्कर्म के कारण आपको भी मेरी तरह 500 जन्म तक बकरे के योनि में अपनी स्वयं की बलि देकर हर जन्म में बलि का दुख भुगतना पड़ेगा। इस विचार से मेरा मन ग्लानि से भर गया है, मन में बहुत ही पीड़ा हो रही है और इसीलिए मुझे रोना आ रहा है। ब्राह्मण ने कहा, तुम किंचित भी मत डरो, मैं तुम्हारे जैसे प्राणी को मारकर पशु योनि में जन्म नहीं लेना चाहता। तुमने मुझे इस बात से अवगत कराया, इसका मैं तुम्हारा बहुत आभारी हूँ और आज मैं मेरे शिष्यों के सहयोग से तुम्हारी रक्षा करूँगा।
बकरे ने कहा, आप और आपके शिष्य मेरी कितनी भी रक्षा करें, फिर भी आज मुझे मरने से कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि मेरे दुष्कर्म, मेरे किए गए पाप ही इतने बलवान हैं कि मुझे मेरे बलि कर्म के दुख से कोई मुक्त नहीं कर सकता। परंतु ब्राह्मण ने उसकी एक न सुनी और जब वो अपने शिष्यों के साथ मिलकर उसकी रक्षा हेतु एक सुरक्षित स्थान पर उसे ले जा रहा था, तभी वह बकरा एक बड़े पाषाण के आसपास होने वाले हरे भरे घास को खाने लगा और तभी एक वज्रपात हुआ। जोर से एक बिजली उस पत्थर पर जा गिरी और जैसे ही उस पत्थर के टुकड़े हुए, वैसे ही उसमें से एक नुकीले पत्थर ने उस बकरे के गर्दन को शरीर से अलग कर दिया। उस अद्भुत आश्चर्य को देखने के लिए गांव से बहुत लोग वहां पहुंचे। उस पाषाण के थोड़ी दूरी पर ही एक हरा भरा पेड़ था। उस समय हमारे बोधिसत्व उस वृक्ष पर ऋक्ष देवता के रूप में पृथ्वी पर रहा करते थे। उन्होंने उन लोगों को कहा, मनुष्य जब पशु योनि में जन्म लेना कितना दुखदायी होता है, अगर इसे समझता तो वे पशुओं की हत्या या बलि कभी भी नहीं देते। बलि कर्म के कारण कितना दुख भोगना पड़ता है, यह इस बकरे के उदाहरण से स्पष्ट होता है। उसी समय बोधिसत्व का यह उपदेश सुनकर लोगों ने पशु हत्या से दूर रहने का निर्णय लिया। धन्यवाद। वाराणसी में एक वेदशास्त्र में पारंगत।